नमस्कार मैं संदीप कसालकर क्रिप्टो टीवी के खास शो क्रिप्टो क्राइम्स में आप सभी का स्वागत दोस्तों अब क्रिप्टो स्कैमर्स का जाल भारत सम्वेद राजधानी दिल्ली तक पहुँच गया है दिल्ली में एक गिरो जो क्रिप्टो के माध्यम से स्कैम कर अपने काम को अंजाम दे रहा है ये गिरो लोगों को ऑनलाइन लोन्स का वाधा करता है और क्रिप्टो में निवेश करने के लिए वो धन का उप्योग करता है देली पुलिस ने हाली में चार लोगों को एक गिरो को आनलाइन लोन की सुवीदा के बहाने, लोगों को धोका देने और विभीनन प्लाटफॉमों के माध्यम से क्रिप्टोकरंसी खरीदने के लिए धोका देड़ी से प्राप पंड का उपयोग करने के आरोप में गिरफदा था कि उसे अपने फोन पर एक टेक्स्ट संदेश प्राप्त हुआ था, जिसमें लिखादा लाइट यॉर अप्लाइड लोन इस एप्रूड, यू का इन चूज लोन लिमिट रेंज पॉम रूबिस तूलाइट, लिज लॉगिन तो एप, मतलब आपका लोन एप्रूड हो इसके तुरंद बाद उन्हें एक वाटसेप कॉल आया, जिसमें उन्हें लोन अमाउंट का पांच प्रतिशत एडवांस रूप से जमा करने के लिए कहा गया, जो कि कमपनी के नेवों के अनुसार बाद में वापस कर दिया जाएगा, इससे कहा गया तीन ट्रांजक्शन्स में कुल 40,000 रुपे जमा करने के बाद इसने वाटसेप पर जवाब देना बंद कर दिया पुलिस उपायुकतर प्रनाव तायल ने कहा कि मनी ट्रेल से पता चलता है कि ये अमाउंट मध्यप्रदेश के नीमच जीले के बैंक खातों में ट्रांसपर की गई थी आगे ये भी पता चला कि दो दिनों के भीतर कतीत खाते में 75 लाग रुपे से अधिक ट्रांसपर कर दिये गए थे और उस पैसों का उपयोग करके विभीनन प्लाटफॉर्म उपर क्रिप्टो करनसी खरीदी जा रही उन्होंने का कि इस अपराद में कुछ सस्पेक्स को चीनित किया गया और उन पर तक्निकी निग्रानी की गई इसके बाद वे राजस्तान के चित्तोडगर से सक्रिय पाए गए पर उसके बाद चितोड गड में चापी मारे की गई और तक्निकी विश्टरशन के साथ यूमन इंटेलिजन्स के आधार पर चारों आरोपियों को आखिरका गिरपतार कर लिया गया उस्तार के दोरान आरोपियों ने खुलासा किया कि उन्हें यूटूब के जरिये इस तरह की धोका देडिका विचार आया था वे टेलिग्राम एप पर कुछ चाइनीज नागरिकों के संपर्क में आये जो ऑनलाइन लोन की सुवीदा के बहाने निर्दोष्ट लोगों को ठकते थे वे बैंक अकाउंट्स की खरीद करते थे और अकाउंट्स ओनर्स को 1.5 प्रतिशक का भुकतान करके रेजिस्टर सिमकार और आगे टेलिग्राम के माद्यम से धोका देने वालों को प्रदान करते थे गहरी चास से पता चला कि आरूपी ने यूपिया के माद्यम से अलग-अलग बैंक खातों में धगी का पैसा प्राप्त किया और फिर बाइनांस क्रिप्टो एक्षेंज पर उस पैसे से यूएस डीटी खरीद कर इसे क्रिप्टो करनसी में बदल दिया अधिकारे ने कहा कि आरूपी दिपक पटवा को यूएस से डीटी में कमिशन मिलता था और बाद में हवाला के जरिये अपने खातों में उससे रेडीम करता था अधिकारे ने ये भी कहा कि ये भी पता चला है कि कतीत वाटसेप नंबर का आईपी एड्रेस चाइना का था उस नंबर से समवाद करने के लिए दिपक चाइनीज भाषा में प्राप संदेश का हिंदी में अनुवाद गूगल ट्रांसलेटर की मदद से करता था अपराद में इस्तेमाल किये गए 15 डिबिट कार्ट, 7 मोबाइल फोर और 27 सीम कार्ड के साथ डूंगल, लैप्टॉप, टैबलेट और 20 हजार रुपे का अन्यसामान बरामत किया गया है पुलिस ने गा कि मामलिकी जांच जारी है और पीड़ितों की पहचान की जारी है लेकिन बेदर तो यह होगा कि ऐसे स्कैम्स्टर्स के जाल में कोई भी विक्टिम ना फसे और यह बिलकुल मुम्किन है इसे आप और हम मिलकर पॉसिबल बना सकते है इस डेली ऑनलाइन लोन स्कैम के सारे विक्टिम इस स्कैम से बस सकते थे अगर वो फॉइड़ेड मैसेज में आई लिंक पर क्लिक करके फेक लोन पाने के चासे में ना आते तो मैंने क्रिप्टो क्राइम्स के कई एपिसोर्स में कई बार कहा है और आज भी दहुरांगा कि no matter what forwarded messages, whatsapps, emails, telegram या किसी भी social media ग्रूप में आई हुई links पर क्लिक ना करे आपके क्लिक करने से कोई शातिर hacker आपका account zero कर सकता है या फिर इस case की तरफ आपको fake loan देने के प्रलोभन में फसा कर आपसे पैसे निकलवा सकता है अगर आप भी अपने online behavior में जैसे मैंने कहा वैसे थोड़ी सावधा नहीं बरते, spam mails और messages की link पर क्लिक न करें तो by default आप कई crypto scams और crimes के greeting बनने से बच जाएगे तो आज के लिए बस इतना ही ऐसे ही crypto scams और crimes से जुड़ी stories के साथ मैं संदीप कसालगर फिर आपसे मिलूँगा तब देके लिए देखते रहिए crypto tv तब आपसे के लिए तो आपसे जाएगे